हलो दोस्तों स्वागत है आपका डेटा फ्लेयर कोर जावा प्रोग्रामिंग के सर्टिफिकेशन कोर्स में जहां पर हम आज देखने वाले हैं अभी मैंने आपको क्लास में समझाया कि file output stream को हम किस तरीके से यूज करेंगे to store the data in a file या file input stream को हम किस तरीके से यूज करेंगे to read the data from a file, write mode, append mode और काफी सारा discussion अभी हमने किया है तो चलिए एक बार इस application को implement करके हम देखने है तो यहां पर मैं एक नई file create करता हूँ सबसे पहले तो यहां पर मैंने एक नई file create के जिसका नाम मैंने रखा सबसे टेस्ट write.java के नाम से और यहां पर हमने सबसे पहले import किया है मैं इसको थोड़ा सब बंद कर देता हूँ java.io.star और हमने class बनाई है test write और इसमें हम बनाने वाले है main method तो यहां पर मैंने लिग दिया public static void mean public static void main and this is what string args write तो अब मुझे सबसे पहली step में क्या करना है सबसे पहली step में मुझे फाइल को open करना है write mode में मैं आपको write और append दोनों mode बताता हूँ और यहां पर आप देखिए उसके पहले हम एक काम करते हैं कि हम hard disk में अपना एक folder create कर लेते हैं तो यहां पर आप c dry में मैंने एक folder बनाया है folder का नाम रख दिया मैंने suppose dataflare file okay dataflare file is already exist तो मैं यहां पर इस folder को कोई नया नाम दे देता हूँ मानली जी मैंने इसका नाम दे दिया है dataflare ठीक है dataflare java ठीक है मैंने इसका नाम दे दिया dataflare java के नाम से ओके तो यहां पर मैं अब अपने file create करूँगा which the folder name is dataflare java ओके तो अब मुझे क्या करना है यहां पर मैं इसको just copy कर लेता हूँ ताकि हम as it is use कर सके तो अब देखिए सबसे पहली step में मुझे file output stream class का object बनान यहां फाइल आउट्पूट स्ट्रिम एक फोएस एकवल टू न्यू फाइल आउट्पूट स्ट्रिम और मेरा आपको बदा था कि इसका जो कंस्ट्रक्टर है वो आपसे फाइल के लोकेशन मांगेगा तो हमने बता दिया c colon में dataflare java नाम के folder मुझे फाइल बनानी है in the name of file is student.java के नाम से राइट तो यहां पर आप देखिए सबसे पहली step में हमने हमारा file object file output stream class के object को ready कर लिए और हमने location बता दिये कि मुझे c drive के dataflare java नाम के folder में student java नाम के file को create करना है तो चलिए एक बार पहले इसको run करके हम देख लेते हैं तो ठोगी obviously बात है जब आप यहां पर code लिखेंगे तो you will get an exception याद करी मैं आप से कहा था file not found exception आएगा which is a compile time exception तो इसका मतलब है कि मुझे इस पूरे code को कहा यहां पर लिखना है try और catch में तो यहां पर हमने catch में लिख दिया exception e और वो इसलिए को की exception is a parent clause of all the exception classes तो यहां पर हम सिंप्ली स्को लिख देतने println e और आप देखें अब जदी में इसको run करता हूं तो there is no error in the code कोई error नहीं है just a moment class not found please define the main method okay just a moment हमने test write.java के नाम से public static void main बिल्कुल सही लिखा है string args में हमने bracket नहीं लगाए क्योंकि वो array है so we need to declare it with an array okay तो आप देखें there is no error in this code और यहां पर आप देखें मैं आपको एक चीज़ और बदाता हूं मैंने अगर यहां पर एक message दिया system.out.println file created है ना मैंने आपर एक message दिया file created right so let's see एक काम करते है इस code को दुबारा run करते है और एक message हमें मिलेगा file created और फिर जाके हम यह देखेंगे कि हमारी file create हुई या नहीं हुई right I'll got this message लेकिन अब इसके बाद मुझे क्या करना है यहां पर c drive में जाके देखें देखें आपके file create हुई है okay student.java के नाम से गलतिस हमने इसको .java file बना है okay तो आप देखें अब यह file आपकी बनी है student लेकिन अभी खाली है अब मुझे क्या करना है file तो मेरी create हो चुगी है अब मुझे इसमें एक single character write करना है तो आप देखें यहां पर मैंने एक character variable लिया और इसको मैंने देदिया a value now how to write this data in a file तो मैंने आपको बताता है there is a method call write method यह write method आपसे data मांगेगी byte format में ठीक है sorry write method आपसे data मांगेगी ओके तो यहां पर आपने क्या लिख दिया CH लेकिन अब आप देखें यहां पर आप concept समझे कि यदि मैं इस application को run करता हूं तो file में बागता character write होना चाहिए याना file created का message आए मेरा और अब मैं अगर यहां पर इसको देखता हूं तो आप देखें what is the character a ठीक है मतलब file में आपका character write हुआ है लेकिन यदि मान लेजिए मैं इस character को कर देता हूं B तब मुझे A भी दोनों मिलना चाहिए चलिए एक बार run करके हम देखते हैं और फिर दोबारा file में जाके हम देखेंगे कि character A और B दोनों file में exist कर रहे हैं या नहीं कर रहे है राइट चलिए यह देखिया there is no character a here अब reason क्या है कि यहां पर जब आप file को आपने open किया है इसका मतलब है अभी आपकी file open हुई है write mode में और यदि file write mode में open होती है तो इसका मतलब मैंने आपको क्या बताया था it always create a new file कि पुरानी file का अब अगर इस file में आप देखेंगे तो यहां पर मुझे B भी मिल रहा है और अब इसके बाद आप जो भी character इसमें type करेंगे वहां पर आपको वह character में लेंगे तो this is how to write a file लेकिन अब आप देखें जैसा मैं आपको बताया था कि file में data write करने के बाद मुझे इस file को compulsory close भी इसलिए तो यहां पर मुझे इस object को declare करना पड़ेगा before the try block और यहां पर मुझे इसको लिखना पड़ेगा कुछ इस तरीके से ठीक है ताकि मैं इसको finally block में भी use कर सकूँ अब आप देखिए बाकेदा file close हुई है और मैंने जैसे आप से गहा था कि किसी भी file में अगर आप data write करना है तो पहले इसको flush भी कर लिजिए तो आपने file को flush भी कर लिया data write भी कर दिया और यहां पर मैंने कुछ और character भी दे दिया अब मैं अगर इसको run करता हूँ तो there is no error क्योंकि सब कुछ हमने प्रॉपर लिखाया एक मिनिट fs.close unreported exception आयो exception must be caught तो यहां पर actually मुझे close method के लिए यह जो exception है इसको try catch की बजाए try finally में लिखना पड़ेगा और यहां पर मुझे इसको throw करना पड़ेगा throw exception ठीक है throw exception not it's a throw it's a throws ठीक है throws exception and now let's see अब मैं अगर इसको run करता हूँ तो there is no error now I will get a message file created और अब अगर मान लीजिए मैं file में जाके देखता हूँ तो बाकदा देखा बी भी है मैं इसको comment कर देता हूँ तो मैंने अगला अब्जेक्टी क्लियर किया file input इन्पूट इन्पूट इस्टिम file input इस्टिम FIS जिसके initial value हमने रखी है null ओके और आप इसको भी हम define करते हैं यहां पर भी हमने क्या लेखा file sorry FIS equal to new or this is what file input इस्टिम FIS equal to new file input इस्टिम और location हमने उसी file की दी है लेकिन यहां पर अब हम true नहीं लिखेंगे और आप मुझे क्या करना है इस file से एक single character read करना है तो यहां पर आप देखेंगे अगर मैं लिखता हूँ CH equal to FIS dot read तो read method आपको जो data अब अगर इस application को हम run करते है let's see error आएगी no doubt error आएगी यह देखिया इनकॉंपीडिबल टाइप तो यहां पर मुझे क्या करना है actually इसको type cast करना है character में तो मुझे इसको क्या लिखना पढ़ेगा care and then FIS dot read ओके और अब अगर मैं इसको run करता हूँ तो फाइल का जो पहला character होगा वह यहां पर मुझे मिल जाएगा जो कि मैंने print नहीं किया है read तो किया है लेकिन यहां पर मुझे इसको print भी करना पढ़ेगा system.out.println ठीक है यह print method चलिए ch ओके और अब मैं इसको run करता हूँ आप देखिए तो यहां पर अब मुझे file में क्या मिल गया B लेकिन अगर मान लीजे file में मैं कुछ और character भी लिख देता हूँ चलिए मैं यहां पर यह लिख देता हूँ ठीक है BAT data flare free course है यह मेरी file में data है अब मुझे क्या करना है अब मुझे file के हर character को read करना है I want to read all the character from file right लेकिन यहां यहां पर मुझे क्या हो रहा है एक बार में एक ही character read होके मिल रहा है तो यदि आप हर character को read करना चाहते हैं तो file के ending जावा में होती है minus one से तो यहां पर मुझे क्या करना पढ़ेगा loop लगाना पढ़ेगा while एक variable हम declare करते है integer n ठीक है और यहां पर हम लिखेंगे n equal to fi is.read ठीक है और यह पूरा code आपको check लगाना पढ़ेगा minus one के साथ तो यहां पर हमने लिख दिया not equal to minus one ओके और अब मुझे यहां पर read के बजाए character को n को typecast करना है और इसको print करना है तो अब देखें file के हर character को अगर आपको read करना है तो यहां पर आपको file में data read करना है कब तक जब तक minus one नहीं आ जाता है क्योंकि minus one जावा में मुझे आउटूट में लेगा bad भी और data flare free course भी that is what how to read multiple character from a file कि एक फाइल से आप multiple character के से read करेंगे got my point तो एक file में data write के से करना है file से data read के से करना है I hope concept आपको समझ में आए और जैसा में आपको देखी class में भी कहा है कि it's just a concept about the file लेकिन इससे related interview questions क्या होंगे इससे और implementation के code आप किस तरीके से लिख पाएंगे file से related project development किस तरीके से होगा आप हमारे टेक विद्वान के course को देखिए वहाँ पर आपको जो कि हमारा placement ready course है जो कि टेक विद्वान के website पर आपके लिए अविलेबल है वहाँ पर आपको सारे doubt clear हो जाएंगे right क्योंकि मैंने almost 3-4 project file handling को लेके वहाँ पर develop किये है फाइल को लेके almost 10-20 programs हम लोगों ने बना है file output stream file input stream reader writer append mode object output stream object input stream serialization and everything मतलब जो की interview के लिए important concept है ओके तो चलिए फिर मुलाकात करते हैं next lecture में और बात ऐसे ही कुछ और important topic की होगी तब तक के लिए टेक क्यार बाबाए